सो दोस्तों, आज सेकेंड सीटिंग में Political Science यानी कि राजनीतिक विज्ञान का परीक्षा होगा। तो ऐसे में आप सभी के लिए लेके आए हैं वैसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में सीधे देखने को मिलेगा। यदि अगर आप भी बेहतर मार्क्स लाना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि बोर्ड परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटे, तो इस वीडियो में जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले, क्योंकि यह प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें और सभी प्रश्न को अच्छी तरह से रट लीजिए। तो चलिए एक एक करके सभी प्रश्न को देखते हैं। इससे पहले आप लोग इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए ताकि और भी विद्यार्थी परीक्षा देने से पहले इस वीडियो को देख सके। सो दोस्तों, आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा के अलाउ कर ले ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, अच्छी तरह से देखते हैं सभी प्रश्न को। तो आ, तो आपके स्क्रीन पे आपका पहला प्रश्न है, भारतीय जनता पार्टी का स्थापना कब हुई? आपसे एग्जाम पूछ सकता है भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, 1980 में हुई। तो एक का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न दो नंबर है, ताशकंद समझौता कब हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है, 1966 ईस्वी में हुआ था। दो का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न तीन नंबर है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले तो यहाँ पे जो कि बीस का करेक्ट आंसर होगा 1905, ठीक है। तो तीन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, चार नंबर प्रश्न है, भारत में द्वितीय आम चुनाव कब हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा, राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। तो चार का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न पांच नंबर है, भारत में द्वितीय पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी है, जो कि 1956 में हुई। तो दोस्तों पांच का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न छह नंबर है, संयुक्त राष्ट्र संघ अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले तो ए इसका राइट आंसर है जॉर्ज वाशिंगटन। तो छह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न सात नंबर है, राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष कौन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है प्रधानमंत्री। तो सात का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न आठ नंबर है, विश्व श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी है, जो कि जिनेवा में है। सो दोस्तों, अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो सबसे पहले आप लोग शेयर कर लीजिए, शेयर कर दीजिए, ठीक है।
अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो नौ नंबर प्रश्न कह रहा है कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी है, अबुल कलाम आजाद थे। तो दोस्तों नौ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न दस नंबर है, योजना आयोग का गठन कब हुआ? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है 1950 में हुआ। दस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न ग्यारह नंबर है, यूरोपीय संघ के सदस्यों की मुद्रा क्या है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए है यूरो। तो दोस्तों ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न बारह नंबर है, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी है मणिपुर। तो दोस्तों बारह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न तेरह नंबर है, भारत और चीन युद्ध कब हुआ? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए है उन्नीस सौ बासठ में हुआ। तेरह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न चौदह नंबर है, साकर का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है काठमांडू में है। तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न पंद्रह नंबर है, इंदिरा गांधी ने आपातकाल किस, जो कि यहाँ पे जो प्रश्न करा है कि इंदिरा गांधी ने आपातकाल किस वर्ष लगाया था? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है 1975 में लगाया था। तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न सोलह नंबर है, बांग्लादेश का निर्माण किस वर्ष हुआ? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है 1971 में हुआ। सोलह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों अभी तक आप लोग हमारे Telegram ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो जाके जल्दी से जुड़ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिससे आपको Viral Paper मिल सके। सो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, सत्रह नंबर प्रश्न है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो बीस का राइट आंसर है लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। तो सत्रह का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अठारह नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ चौहत्तर की रेल हड़ताल के नेता कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है जयप्रकाश नारायण। तो अठारह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न उन्नीस नंबर है, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी है, जो कि 10 दिसंबर को मनाया जाता है। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सागर का सदस्य नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे बी हो जाएगा भारत। तो बीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न इक्कीस नंबर है, सिक्किम भारत का सहवर्ती राज्य कब बना? यानी कि सिक्किम भारत का सहवर्ती राज्य कब बना? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है 1975 में बना। तो इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न बाईस नंबर है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है इंदिरा गांधी। तो बाईस का करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न तेईस नंबर है, अठारह सौ पचासी में किस राजनीतिक दल की स्थापना हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। कब? तो अठारह में। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न चौबीस नंबर है, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह, यानी कि चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न पच्चीस नंबर है, तेलुगु देशम पार्टी किस राज्य की क्षेत्रीय पार्टी है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी है आंध्र प्रदेश। पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न छब्बीस नंबर है, अमेरिका के किस राष्ट्रपति को शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा बराक ओबामा, जो कि बराक ओबामा, ठीक है। तो छब्बीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न यहाँ पे सत्ताईस नंबर है, कांग्रेस में विभाजन किस वर्ष हुआ? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी है, जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ। सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों, आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह के और भी इसी तरह के अगला जो सब्जेक्ट का परीक्षा होगा उसका पेपर आपको मिल सके। सो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अट्ठाईस नंबर प्रश्न कह रहा है कि चिपको आंदोलन से कौन संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है सुंदरलाल बहुगुणा। अट्ठाईस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न उनतीस नंबर है, पाकिस्तान के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? तो यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से आपको आंसर देना होगा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी है, जो कि नवाज शरीफ, ठीक है। वैसे ये प्रश्न नहीं आएगा, ठीक है, नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि वर्तमान पूछ रहा है तो अभी वर्तमान में कोई और है, ठीक है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तीस नंबर प्रश्न है, मंडल कमीशन की सिफारिशों को किसने लागू किया? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है, जो कि मोरारजी देसाई ने की थी, ठीक है। तो तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं इकतीस नंबर प्रश्न है, गैर कांग्रेसवाद का नारा किसने दिया था? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है राम मनोहर लोहिया। इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न बत्तीस नंबर है, भारत में नई आर्थिक नीति किस वर्ष शुरू की गई? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, जो कि उन्नीस सौ एक में की गई थी। तो यहाँ पे बत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तैंतीस नंबर प्रश्न है, भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले बी है राधा कृष्णन। तो तैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौंतीस नंबर प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा एम एस स्वामीनाथन। तो चौंतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न पैंतीस नंबर है, बहुजन समाज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, जो कि काशी राम ने की थी। तो पैंतीस का सही आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न छत्तीस नंबर है, जनता दल यूनाइटेड किस राज्य की पार्टी है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, बिहार की पार्टी है। अगले प्रश्न सैंतीस नंबर है, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो ए यहाँ पे भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो इसका करेक्ट आंसर बी इसका करेक्ट आंसर है प्रतिभा पाटिल, यानी कि भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो प्रतिभा पाटिल थी। सैंतीस का सही आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो अड़तीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि जनसंघ के संस्थापक कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है, जो कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी। अड़तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न उनचालीस नंबर है, भारत का संविधान किस वर्ष अंगीकृत किया गया? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है उन्नीस सौ उनचास में, जो कि अंगीकृत किया गया। उनचालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न चालीस नंबर है, केंद्र में जनता पार्टी किस वर्ष सत्ता में आई? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है, जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर में आई थी। ठीक है, तो चालीस का करेक्ट आंसर यहाँ पे सी इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों आपको बता दें इस पेपर में क्लास ट्वेल्थ यानी कि आज के जो आपका परीक्षा होगा इस पेपर में टोटल यहाँ पे चालीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही सही कमेंट करके बताइए। वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी छात्र परीक्षा देने से पहले इस वीडियो को देख सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा के अलाउ कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।